सीधी की दुर्भा के पूर्ण विटनाम है लगातार माप्रसाचन से और राहत के कारी उबले लगे हुए लोगों से वेरी चर्चा हो रही है यह मेरे लिए जन्त दुखत है कि लगवगात ठारा सब अब तक निकाले जा चुके है मन बहुत बैसित और दुखी है लगातार माप्रसाचन जारी है दोनों मंत्री भी तुलसी रामसलावट जी और रामसलावट पटेल जी रवाना हो रहे है पूरा प्रसाचन कलेक्टर कमिस्तर आईजी एसबी एसडीर एफट्टी में सभी लगे हुए है हम जो बहतर संभवे सब करने का प्यास कर रहे हैं इस दुखत घटना में दुरभा के पूर घटना में जो हमारे भाईवें नहीं रहें उनके परिवार को पांच आक रुपे की तादकालिक साहता राहत प्रदान की जाएगी दुख की घटी में हम उन परिजनों के साथ हैं पूरा प्रदेश उनके साथ ख़़ा है मेरी सबसे अप्दिल है कि ध्यरी रखें मैं यह पूरी प्रदेश की सरकार प्रदेश की जनता आपके साथ है मेरे प्री बहनों और भाईयों आज हम बड़े उत्सा से एक लाख दसजार घरों में ग्रह प्रवेस का कारिक्रम संपन्द करने वाले थे लेकिन सबेरे आठ वजे ही मुझे यह सूचना मिली सीधी जिले में बांड सागड की नहर में सारदा पाटन करके गाउं है महायात्रियों से भरी एक बस गिर गई बांड सागर की नहर काफी गहरी है हमने तदकाल बांड से पानी बंद करवाया राहत और बचाव दलों को रवाना किया कलेक्टर एस पी SDRF की टीम वाह है हाईडरा क्रेन सारे संसाधन पहुंचे हैं बस निकालने के प्रयास हो रहे हैं एंबुलेंस डाक्तर वाकी सारी बवस्थाएं महां की हुई है और हमारी भरसक कौसिस यह है कि हम अपने भाई बेहनों को बचा पाएं लेकिन ऐसी परिस्थती में मेरा भी पूरा दिमाग सरीर, मन, बुद्धि और आत्मा उन्ही यात्रियों में लगी हुई है इसलिए आज कारी कम करना उचित नहीं होगा मैं भी तुरंत यहां से राहत और बचाओ कारी करने वाली कीम के संपर्क में आठ बजे से ही हूँ, लगातार उन्हीं के संपर्क में रहना चाहता हूँ साथ साथी बचाए जा चुके हैं जो निकल गए थे पहले कौसिस यह है कि अपने भाई बहनों को स्वरक्षित बचा पाएं